गाइज मेरा एक क्वेश्चन है, क्या आप इस क्वेश्चन का आंसर दे पाओगे? मेरा क्वेश्चन बहुत ही सिंपल सा है कि भगवान ने जब ये हाथ बनाया था, भगवान ने जब ये हाथ बनाया था तो लकीरों के ऊपर ये उंगलियां क्यों लगाई थी? ऐसा क्या इंजीनियरिंग फिजिक्स है इसमें कि पहले लकीरें लगाते हैं और ऊपर से फिर उंगलियां लगाते हैं? इसमें कुछ तो कॉन्सेप्ट होगा, कुछ तो लॉजिक होगा। तो क्या ऐसा सोचा होगा भगवान ने कि भाई पहले ये करते हैं फिर ऊपर से उंगलियां लगा देते हैं? क्योंकि भगवान ने भी जब ये हाथ बनाया था ना, तो किस्मत के ऊपर मेहनत को रखा था। यहां पे काफी सारे बच्चे आते हैं कि सर आप तो हमें सीधा शॉर्टकट बता दो और जल्दी से हम इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कर लेते हैं और हमारा सिलेक्शन जो है वो आईआईटी में हो जाए, टॉप मोस्ट ब्रांच हमें मिल जाए और हम आगे जीवन में सक्सेसफुल हो जाए। But let me tell you मेरे बच्चों, जीवन में कोई सक्सेसफुल होने का शॉर्टकट नहीं है। मैं हमेशा बोलता हूं कि यार लाइफ में कोई शॉर्टकट नहीं है। मैथ्स में फिर भी शॉर्टकट्स होते हैं, बट लाइफ में कोई शॉर्टकट नहीं है। अगर आपको सक्सेसफुल होना है, अगर आपको आईआईटी में जाना है, टॉप मोस्ट एनआईटीज में जाना है, तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी, दिन रात मेहनत करनी पड़ेगी और कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। रोज सुबह उठना पड़ेगा और घिसना पड़ेगा। रोज फिजिक्स लगाओ, केमिस्ट्री लगाओ, मैथ्स लगाओ, बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो, कॉन्सेप्ट के ऊपर आप बहुत सारा टाइम स्पेंड करो, उसका जो एप्लीकेशन है उसको सीखो, तब जाके आपके जो कॉन्सेप्ट्स है वो डे बाय डे क्लियर होते जाएंगे एंड धीरे धीरे करके आपका जो इंप्रूवमेंट है वो होता जाएगा। कभी कभी ये जो प्रोसेस है उसमें एक साल का टाइम भी लग जाता है, इसीलिए बहुत सारे बच्चे जो अपना प्रिपरेशन है वो ट्वेल्थ में ही स्टार्ट कर देते हैं, ट्वेल्थ की स्टार्टिंग में करते हैं। बहुत सारे बच्चे इलेवेंथ की स्टार्टिंग में भी इनफैक्ट प्रिपरेशन कर देते हैं। बट जनरली मैंने ये देखा है कि जो भी बच्चा अगर ट्वेल्थ की स्टार्टिंग से भी अगर सीरियस हो गया तो उसके सिलेक्शन होने के भी काफी सारे चांसेस होते हैं, उसको भी टॉप आईआईटी बिल्कुल मिल सकती है, बिल्कुल पॉसिबल है। बट आपको मेहनत करनी पड़ेगी, टीचर आपको गाइड कर सकता है बट मेहनत आपको ही करनी है। तो अगर आप यहां पे मेहनत करने के लिए रेडी हो, जितने भी 23 एस्पिरेंट है और 24 एस्पिरेंट है, now is the time to roar. आपको यहां पे बीस्ट मोड में आना पड़ेगा, आपको बोलना पड़ेगा कि नहीं आज का दिन है और जब तक JEE 2023 या JEE 2024 नहीं हो जाता है तब तक मैं लगातार कंसिस्टेंसी के साथ मेहनत करूंगा और हर दिन बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करूंगा, हर दिन कॉन्सेप्ट्स को समझूंगा, बहुत सारे LECTURES आपको देखने पड़ेंगे, डीपीपी सॉल्व करनी पड़ेगी, शीट लगानी पड़ेगी, काफी कुछ आपको करना पड़ेगा। एंड में मॉक टेस्ट आपको देने पड़ेंगे, रिवीजन प्लान करना पड़ेगा, रिवीजन में भी रिवीजन पहली बार करोगे, दूसरी बार करोगे, तीसरी बार करोगे, काफी सारी चीजें हैं। तब जाके फाइनली आपका एक साल बाद या दो साल बाद आपका JEE में सिलेक्शन होता है, आपको आईआईटी की डिग्री मिलती है। तो अगर आप रेडी हो, 23 और 24 एस्पिरेंट्स के लिए मेरे पास एक बहुत अच्छा सरप्राइज है।
हमारे जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बैचेस है वो स्टार्ट होने जा रहे हैं। यहाँ पे अर्ली इवॉल्व का जो बैच है वो आपका स्टार्ट हो जाएगा। इसमें हम आपको फुल फ्लेज साल भर का ये कोर्स है, पूरा ट्वेल्थ स्टैंडर्ड इसमें आपको पढ़ाया जाएगा। इसमें स्टार्टिंग में तो आपको इलेवेंथ का रिवीजन कराएंगे, तो अगर किसी का इलेवेंथ वीक है तो पहले तो आप इलेवेंथ को स्ट्रॉन्ग कर लो, क्योंकि जब तक आपका इलेवेंथ स्ट्रॉन्ग नहीं है फिफ्टी परसेंट वेटेज इलेवेंथ का होता है। अगर आपका पीएनसी स्ट्रॉन्ग नहीं है तो प्रोबेबिलिटी आपको कभी समझ नहीं आएगा। अगर आपका स्ट्रेट लाइन स्ट्रॉन्ग नहीं है तो आपको थ्री डी ज्योमेट्री कभी समझ नहीं आएगा। तो इसीलिए इलेवेंथ को पहले आप स्ट्रॉन्ग बना लो। थर्टी डेज में हम आपको इलेवेंथ की प्रिपरेशन कराएंगे और उसके बाद आपका ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का जो बैच है वो भी इसी में स्टार्ट हो जाएगा। तो ट्वेंटी थ्री एस्पिरेंट्स ये वाला जो बैच है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। मेहनत लेकिन आपको करनी पड़ेगी, कड़ी से कड़ी मेहनत। इसमें आपको सारे फीचर्स मिल जाएंगे, टॉप एजुकेटर्स आपको पढ़ा रहे हैं, सारे के सारे एजुकेटर्स बेस्ट है। एंड डेफिनेटली इसमें आपको डीपीपीज मिलेगी, शीट मिलेगा, साल भर का ये कोर्स है। तो डेफिनेटली इसमें आपके बहुत सारे मॉक टेस्ट होंगे, टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, टॉप एजुकेटर्स का आपको एक्सेस मिल जाएगा। तो डेफिनेटली आप ये जो बैच है उसको ज्वाइन कर सकते हो एंड अभी से आप अपनी प्रिपरेशन चालू कर दो, क्योंकि एक साल का ही टाइम है, बहुत ज्यादा टाइम नहीं है। अगर आप कैलकुलेट करोगे तो लगभग लगभग एक साल से भी कम का टाइम है, क्योंकि आपका जो फर्स्ट अटेम्प्ट है वो जनवरी में हो सकता है और ऑलरेडी मार्च तो चल ही रहा है। तो आप एक साल भी नहीं, आप मान के चलो कि आपके पास नौ या दस महीने का टाइम ही है। और ये जो नौ या दस महीने का टाइम है उसमें अगर आप अपना जो एफर्ट है उसको मैक्सिमाइज करना चाहते हो, देन डेफिनेटली ये वाला जो बैच है ये ट्वेंटी थ्री एस्पिरेंट्स के लिए बेस्ट है। इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। ये प्लस के ऊपर ये बैच आने वाला है, तो डेफिनेटली आप इसको ज्वाइन करो। पहले अपना इलेवेंथ स्ट्रॉन्ग करो और फिर इसमें हम फुल फ्लेज आपको ट्वेल्थ स्टैंडर्ड भी कराने वाले हैं। और जो भी ट्वेंटी फोर एस्पिरेंट है, है ना, जो अभी टेंथ से इलेवेंथ में आ रहे हैं, उनके लिए ये जो बैच है ये काफी क्रिटिकल है। यहाँ पे आप जो अर्ली इमर्ज वाला बैच है इसको ज्वाइन कर सकते हो। इसमें अगेन मतलब स्टार्टिंग में आपके जो टेंथ स्टैंडर्ड के कॉन्सेप्ट्स है, जो फाउंडेशन लेवल के कॉन्सेप्ट्स होते हैं उसको स्ट्रॉन्ग कराया जाएगा और उसके बाद आपका फुल फ्लेज जो इलेवेंथ का बैच है वो भी इसमें आपका स्टार्ट हो जाएगा। But definitely as I said आपको यहाँ पे खूब सारी मेहनत करनी पड़ेगी। मेहनत आपके हाथ में ही है, टीचर्स आपको गाइड करेंगे, सारी चीजें पढ़ाएंगे, डीपीपी शीट, स्टडी मटेरियल सब आपको मिलेगा। बट मेहनत आपको अपने अपने एंड से कोई कमी नहीं आनी चाहिए। अगर अपने एंड से आप मेहनत में कोई भी शॉर्टकट लगाओगे तो डेफिनेटली आप यहाँ पे सक्सेसफुल नहीं हो सकते हो। ठीक है, तो डेफिनेटली ये जो सारे बैचेस है उसको आप ज्वाइन कर सकते हो। और साथ ही साथ अभी काफी सारे इंटरेस्टिंग ऑफर्स भी चल रहे हैं, जैसे कि अगर आप तीन महीने का Subscription लेते हो तो उसमें एक महीने का एक्सटेंशन है, आपको एक महीने का फ्री में एक्सटेंशन मिल जाएगा। ये तो खैर ट्वेंटी टू एस्पिरेंट के लिए है। जो ट्वेंटी थ्री एस्पिरेंट है उनको एक साल का Subscription लेना चाहिए। एक साल का अगर आप लेते हो तो उसमें आपको चार महीने का एक्सटेंशन मिल जाएगा, मतलब चार महीने का Subscription आपको मिल जाएगा कंप्लीटली फ्री। और ऊपर से आपको बारह महीने सीबीएसई का भी Subscription फ्री में मिल रहा है। तो आपके जो बोर्ड एग्जाम की टेंशन है वो भी सॉर्टेड है। ठीक है, और जो ट्वेंटी फोर एस्पिरेंट है उनके लिए है ट्वेंटी फोर मंथ का Subscription.
अगर आप 24 मंथ का प्लान कर रहे हो तो उसमें चार महीने का आपको एक्सटेंशन मिल जाएगा, मतलब चार महीने आपको बिल्कुल फ्री मिल जाएंगे। एंड प्लस आपको 24 मंथ का सीबीएसई क्लास इलेवेंथ का जो Subscription है वो भी आपको इसमें मिलेगा। तो डेफिनेटली अगेन आपका जो इलेवेंथ स्टैंडर्ड का एग्जाम है, स्कूल के जो एग्जाम्स है, उसकी प्रिपरेशन भी सॉर्टेड है, ठीक है। You can use the code NVLIVE, ये मेरा कोड है। जैसे ही आप इसको लगाओगे तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट्स मिल जाएंगे और ये जितने भी ऑफर्स है उसको आप एक्टिवेट भी कर सकते हो। तो NVLIVE use कर लेना और फर्दर अपने जो बैचेस है उसमें मिलेंगे। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, Unacademy के platform पे बहुत सारी Special Classes भी अभी आपकी चल रही है। तो स्पेशली अगर आप Special Class अटेंड करना चाहते हो, special classes are completely free. तो एक हम एनटीए का मॉक टेस्ट डिस्कस करने वाले हैं कल, है ना, ये Unacademy के platform पे होगा, इट इज कंप्लीटली फ्री। इस पे इसको अनलॉक करने के लिए आप यहाँ पे कोड यूज कर सकते हो NVLIVE, but it is completely free. तो एक मॉक टेस्ट मैं आपको प्रैक्टिस कराऊंगा, हम और आप साथ में मिलके ये पूरा मॉक टेस्ट कंप्लीट करेंगे। बहुत सारे बच्चों को ये टेंशन होती है कि सर हम अपना टाइम मैनेज कैसे करें, तो वो सारी चीजें मैं आपको ये जो एनटीए का मॉक टेस्ट है वो मैं आपके साथ बैठूंगा और हम लोग साथ में इसको सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि यार टाइम को कैसे मैनेज करना है, कौन कौन से क्वेश्चंस करने चाहिए, कौन से क्वेश्चंस छोड़ने चाहिए, वो सारी प्रैक्टिस हम अच्छे से करने वाले। तो ये फ्री Special Class है, इसको आप डेफिनेटली अटेंड करना। ये कल अपनी सवा पांच बजे ये क्लास अपनी स्टार्ट हो जाएगी, तो डेफिनेटली आप इसमें एनरोल कर लो, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा एक और Special Class है जिसमें हम 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं कैलकुलस के। तो अगर आप कैलकुलस की प्रैक्टिस करना चाहते हो देन डेफिनेटली ये वाली जो Special Class है इसको भी आप मिस मत करना। ये होगी सुबह ग्यारह बजे, सुबह ग्यारह बजे कल आ, हम मिलेंगे और इसमें काफी सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे कैलकुलस के। बट लास्ट में फिर से मैं इतना ही बोलूंगा कि अगर आप, अगर आप यहां पे सीरियस हो तो डेफिनेटली आपको अपने जो फियर्स है उसको फेस करना पड़ेगा एंड अल्टीमेटली ये ठानना पड़ेगा, आपको अपना एक गोल सेट करना पड़ेगा कि हाँ भाई मुझे JEE 2023 में जो फर्स्ट अटेम्प्ट है उसको फोड़ना है। और फर्स्ट अटेम्प्ट के लिए बहुत ज्यादा टाइम नहीं बचा है, आप मान के चलो कि आपके पास नौ या दस महीने का टाइम है, वो भी मैंने ज्यादा बोल दिया इनफैक्ट, ठीक है, क्योंकि दो चार महीने तो आपके बोर्ड एग्जाम में ही चले जाएंगे, क्योंकि साथ साथ आपको ट्वेल्थ के साथ साथ ट्वेल्थ का जो बोर्ड एग्जाम है उसकी प्रिपरेशन भी करनी है, तो कहीं ना कहीं आपका जो टाइम है वो वहां पे भी डिवाइड होने वाला है। तो आप अभी से ठान लो और अगर आपने ठान लिया तो आप मेहनत करना स्टार्ट कर दो। अल्टीमेटली आपकी ये मेहनत ही है जो आपको सक्सेसफुल बनाएगी। All the best, let's crack it, और बैचेस में मिलते हैं। Thank you so much, bye bye.